हाय एवरीवन, आज की वीडियो ड्रेस पे होने वाली है और इसमें मैं राधा कृष्णा जी के लिए ड्रेस बना रही हूँ। तो जो भी ड्रेसेस मैं बनाऊंगी सारी की स्टिचिंग वीडियो तो मैं नहीं शेयर कर पाऊंगी, लेकिन यहाँ पे जो है मैं radha rani के लिए स्कर्ट बना रही हूँ। तो फुल फ्लेयर की स्कर्ट कैसे बनाते हैं और कैसे कितनी फैब्रिक की लेंथ होनी चाहिए, ये डिटेल मैं आपको इसमें बताऊंगी और इसकी जो मेज़रमेंट है वो लास्ट में मैं आपको बताऊंगी। टेन इंचेस की radha rani है मेरी, तो उनमें जो है सिक्स इंचेस की स्कर्ट आती है, तो वही स्कर्ट मैं बनाने जा रही हूँ। और इसकी जो ऊपर से कमर से पैर तक की जो लंबाई आती है उस वो सिक्स इंचेस आती है, तो मैं सिक्स इंच की स्कर्ट बना रही हूँ। तो इसमें देख सकते हैं मैं इसकी घेर की जो मेज़रमेंट है वो मैं आपको अभी वीडियो के लास्ट में बताऊंगी, क्योंकि मैं फाइनल रेडी होने के बाद मेज़रमेंट में बताऊंगी, क्योंकि इसकी स्टिचिंग मैंने जो है स्टार्ट कर दी थी। तो यहाँ पे जो है मैं स्कर्ट में घेर बना रही हूँ और आप देख रहे होंगे इसमें मैंने रेड कलर की लेस यूज़ की है नीचे घेर की साइड पे, और चुन्नटे डाल रही हूँ इसमें मैं। तो इसमें फुल फ्लेयर बन के आएगा और देखते हैं कि बनने के बाद ये स्कर्ट कैसी लगती है फ्रेंड्स। तो इसकी जो कमर है, कमर भी मैं सिक्स इंच की ही बनाऊंगी। इसमें जो है लाइनिंग के लिए मैंने कॉटन का फैब्रिक यूज़ किया है, जो कि येलो कलर का फैब्रिक है। और पहले मैंने कॉटन के फैब्रिक को अटैच किया है चंदेरी फैब्रिक जो है उसके साथ, उसके बाद मैंने उसको ऊपर से स्टिच किया है। तो यहाँ पे मैं कमर की जो है पट्टी बना रही हूँ और इसको मैं कमर के इसको मैं अटैच करूँगी। तो देखते हैं कि ये स्कर्ट बनने के बाद कैसी लगती है फ्रेंड्स। और यहाँ पे जो है मैं पट्टी अटैच कर लेती हूँ, फिर मिलती हूँ आपसे। तो फाइनली फ्रेंड्स ये स्कर्ट बनने वाली है और इसमें मैं इस पट्टी बनाने के बाद, कमर बनाने के बाद जो है मैं इसमें डोरी डाल के और एक लटकन लगा दूंगी। फाइनली ये ड्रेस बन के रेडी हो गई है फ्रेंड्स। और यहाँ पे देख सकते हैं ये radha rani के लिए मैंने टॉप बनाया है, जो कि बहुत ही सिंपल और बहुत ही इजी है। तो इसको मैं इसी तरीके से टॉप बनाती हूँ radha rani के लिए। और यहाँ पे मैंने डोरी लगा दी है जो कि पीछे की साइड बंद जाएगी। और भी किसी तरीके से मैं टॉप अगर बनाती हूँ तो आपके साथ ज़रूर वीडियो शेयर करूँगी मैं। तो अगर आपने वीडियो नहीं देखी है फ्रेंड्स, ड्रेस मेकिंग की और भी वीडियोस मैंने डाली हुई है, अगर आपने नहीं देखी है तो आप ज़रूर से देखिए। और फ्रेंड्स आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए ताकि जितनी भी आने वाली वीडियोस हैं आप तक इजीली पहुंच सके। और यहाँ पे फ्रेंड्स जो है मैं पगड़ी के लिए जो है पट्टियाँ बना रखी है, जो कि कृष्ण जी के लिए मैंने बनाई है। और इस तरीके से पट्टियाँ बनाने से बहुत ईजीली हम पगड़ी को बांध सकते हैं।
ये एक पगड़ी के लिए पट्टी बनाई है मैंने और यहाँ पे ये Radha rani के लिए मैंने दुपट्टा बनाया है जो कि आप देख सकते हैं। इसमें मैंने साइड पे येलो कलर की लेस लगाई हुई है और ये दुपट्टा भी काफ़ी अच्छा लग रहा था फ्रेंड्स। यहाँ पे जो है मैंने कृष्ण जी के लिए दो धोती बनाई है। एक तो प्योर कॉटन फैब्रिक है जो कि बिल्कुल प्लेन है, जिसमें मैंने लेस लगा रखी है, और दूसरा जो ये धोती है ये चंदेरी फैब्रिक पे बना रखा है मैंने। जो भी इसमें ज़्यादा अच्छा लगेगा मैं वही उनको पहनाऊंगी। यहाँ पे एक और पट्टी जो है मैंने बनाई है जो कि चंदेरी फैब्रिक से बनाई है मैंने, और इसकी भी लेंथ अच्छी खासी रखी है जिससे कि पगड़ी जो है अच्छे से बंध जाए और काफ़ी अच्छा मुझे लग रहा है जहाँ तक कि काफ़ी अच्छा लगेगा। लेकिन जब भी मैं ये ड्रेस उनको पहनाऊंगी आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी फ्रेंड्स। और ये एक दुपट्टा जो है मैंने कृष्ण जी के लिए बनाया है और इसमें मैं बीच से चुन्नटे करके और इसको मैं कमर में बांधूंगी जो कि काफ़ी अच्छा लगेगा। साइडों पे लेस लगा रखी है तो अच्छे से बंध जाएगी और अच्छी लगेगी मुझे जहाँ तक लगता है। और ये जो है Radha rani के लिए मैंने स्कर्ट बनाई है, तो इसकी जो फ्लेयर आई है काफ़ी अच्छी है। तो देख लेते हैं कि इसकी जो घेर की लंबाई है टोटल वो कितनी है फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो घेर की लंबाई है टोटल वो है थर्टी फाइव इंचेस के लगभग है, क्योंकि इसमें मार्जिन भी ऐड होगा, क्योंकि साइडों से मैंने दोनों साइड से मैंने हाफ हाफ इंच फोल्ड किया है। तो टोटल इसकी घेर की जो लंबाई होगी वो थर्टी फाइव इंचेस मैंने ले रखी है। आप चाहें तो ज़्यादा भी ले सकते हैं, आप चाहें तो कम भी कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो मैंने थर्टी फाइव इंचेस रखा है और यहाँ पे मैं इसको आयरन करूँगी और अच्छे से प्रेस करूँगी ताकि ये इसकी जो चुनटें हैं वो अच्छे से फिक्स हो जाएं, दब जाएं और इसकी चुनटें अच्छे से जो है बंध जाएं और अच्छी लगेगी आयरन करने के बाद। और मुझे लगता है फ्रेंड्स कि ये जो ड्रेस है ये पहनाने के बाद बहुत अच्छी लगेगी। जब भी पहनाऊंगी आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी फ्रेंड्स। और जो है कमर से जो लेस लगी है वहाँ तक की लंबाई सिक्स इंचेस है टोटल। तो आप अपने अकॉर्डिंग जो है ड्रेस बना सकते हैं अपने राधा कृष्णा की मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग। तो यही है फ्रेंड्स आज की जो ड्रेस है और इसमें मैंने ये लटकन लगा रखी है। तो मुझे तो काफ़ी अच्छी लगी, आपको अच्छी लगी तो कमेंट करके मुझे बताइए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर से लाइक करिए। और फ्रेंड्स आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।